कम बजट, कम स्पेस में दोस्तों अगर आप gardening करना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। मैं वीडियो में इसी बारे इसी बारे में चर्चा करूंगा कि कम से कम जगह में और कम से कम खर्चे में आप अच्छी टेरेस gardening कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहें। तो दोस्तों कम बजट में, कम स्पेस में gardening करने के लिए पहले हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी। मैं आपको ये बता दूं कि gardening के लिए आपको वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें अपने पास रखना ज़रूरी है। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ जो है हमें लेना है गमला। आप ग्रो बैग ले सकते हैं। अगर आपके पास कम स्पेस है तो आप इस प्रकार के रेक्टेंगुलर ग्रो बैग लीजिए, जो कि कम स्पेस में ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्जियां इसमें लगा सकते हैं। तो अगर स्पेस कम है <clears throat> और बजट भी कम है तो आप इस प्रकार का ग्रो बैग ले सकते हैं। तो ये करीब आपको मेरा पाँच बाई दो का है, जिसकी हाइट करीब डेढ़ इंच, डेढ़ पंद्रह फीट, पंद्रह इंच है। तो ये मुझे पड़ा है करीब पंद्रह सौ का। तो आप इस तरह का ग्रो बैग ले सकते हैं जिसमें आप ढेर सारी सब्जियां लगा सकते हैं। उसके अलावा आप ये छोटे छोटे ग्रो बैग्स भी हैं बारह बाई बारह के, तो इन्हें भी ले सकते हैं। ये आपको सात सौ से आठ सौ में दस पीस मिल जाएंगी। तो इस प्रकार आप कम बजट में इन ग्रो बैग्स को लेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा इस, कम से कम स्पेस में ये ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियां लगाने के काम आएंगी। इसके अलावा दोस्तों ये एक मैं आपको बता दूं कि आप थर्मोफॉर्म से, थर्मोकोल उससे बॉक्स से, मछली की जो बॉक्स होती हैं, इससे भी अपना गमला बना सकते हैं। तो इसमें भी आप सब्जियां लगा सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी सब्जी, कोई भी फल का पौधा, कुछ भी आप लगा सकते हैं। इनकी साइज़ बहुत अच्छी है, जो कि पचास पचास रुपये में मुझे रेडी मिले हैं। तो आप इनको भी लगा सकते, यूज कर सकते हैं। तो पहली चीज़ दोस्तों कि आपके पास ग्रो बैग, जिन्हें कि आप कम बजट में लीजिए। दूसरी चीज़, आपके पास मिट्टी होनी चाहिए। तो कम बजट में आपको अच्छी मिट्टी तैयार करने के लिए आप अपने आस पड़ोस से मिट्टी ले लीजिए, गार्डन सॉइल्स, नॉर्मल मिट्टी, और अपने किचन से जो वेस्ट निकलता है, जो सब्जियां हैं, उनको अपने गमलों की तली में आप आधा गमला उन वेस्ट से भरिए और आधे में मिट्टी भर दीजिए। थोड़ी बहुत वर्मी compost और काउडंग compost मिला के मिट्टी भर दीजिए। जब बहुत ज़्यादा compost डालने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब वो जो किचन वेस्ट है वो जब गलेगा तो उससे जो compost ही बन के तैयार होगा, आपकी मिट्टी और ज़्यादा उपजाऊ बनाएगा उसको। तो ये दो चीज़ें हो गई दोस्तों। उसके अलावा आपको कुछ tools चाहिए होंगे, जो कि मैं आपको बताऊं स्टार्टिंग में अगर आप gardening कर रहे हैं तो ये देखिए इस प्रकार के कुछ tools हैं। ये एक वाटर स्प्रे करने के लिए है, जो आपके पौधे पे फंगस अटैक हो या कोई बीमारी हो तो इससे आप दवा छिड़क सकें। निराई और गुड़ाई करने के लिए इस प्रकार का एक खुरपी कह लीजिए।
ये प्रूनिंग के लिए एक कटर, पौधे की काट छांट के लिए, और सीड सोइंग के लिए इस प्रकार का एक कोई नुकीला tools चाहिए। और इसके अलावा दोस्तों नीम ऑयल ज़रूर रखिएगा, क्योंकि पौधों पे जो भी सब्जियाँ हैं उन पे पेस्ट अटैक या फंगस बहुत ही आम बात है गार्डन में। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए और अच्छी gardening करने के लिए ये कुछ ज़रूरी चीज़ है जिन्हें कि आप रखिए। उसके अलावा आपको अपने छत पे पानी देने के लिए कोई सोर्स होना चाहिए, तो कोई टोटी हो जिससे कि आप वाटरिंग कर सकें सभी गमलों में। फिर दोस्तों <clears throat> जब आप बीज लेके आते हैं तो उन बीज सीड्स को आप डायरेक्ट गमले में भी लगा सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको उसके लिए सीड जर्मिनेशन ट्रे चाहिए, तो आप उनको डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। दोस्तों मैं बताऊं कि जब भी आप ग्रो बैग परचेज कीजिए तो अपने लगाना क्या है आपको, किस सब्जी को आप ग्रो करना चाहते हैं उसके हिसाब से ही परचेज कीजिए। मैं स्टार्टिंग में सजेस्ट करूंगा कि इस प्रकार के Thermocol बॉक्सेस से आप ग्रो बैग बनाइए जिसमें आप कुछ भी लगा सकते हैं, लेफेदार vegetables, टमाटर, बैंगन, मिर्च या फिर कोई फ्रूट प्लांट, यहाँ तक कि आप इसमें बेल वाली सब्जियाँ भी उगा सकते हैं। तो आप स्टार्ट कर रहे हैं तो इन्हीं Thermocol planter से ही स्टार्ट कीजिए। Thermocol planter से बॉक्स से प्लांटर कैसे बनाएं इसका डिटेल वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। तो ये बहुत ही चीप होगा और कम स्पेस में आप ढेर सारी सब्जियां इसमें उगा सकते हैं। तो ये दोस्तों कुछ बातें हो गई। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि जो आप स्पेस मैनेज करते हैं, जैसे कि मैं दिखाता हूं आपको, ये मेरा जो रेक्टेंगुलर ग्रो बैग है, तो आपको स्टार्टिंग में एक से दो अगर ले लेते हैं या फिर नहीं भी लेते हैं, ये आप अट्ठारह बाई अठारह के ग्रो बैग हैं, इनको ले लेते हैं, तो जो भी पौधे आप इनमें लगाते हैं उनको स्ट्रेट कर दीजिए, सीधा किसी चीज़ से बांध के सीधे खड़े रहेंगे। तो आप एक एक प्लांटर में, एक एक ग्रो बैग में ढेर सारी सब्जियां लगा सकते हैं। कैसे, मैं आपको दिखाता हूं, जैसा कि मैं करता हूं। मेरे छत पे ढेर सारे गमले हैं, ढेर सारे पौधे लगे हुए हैं। करीब करीब दोस्तों 20 से 25 मेरे पास फल वाले पौधे हैं। तो मैं जितने भी फल वाले पौधे हैं वो स्ट्रेट होते हैं, तो मैं मूली, धनिया, ये सारी चीज़ें इन्हीं फल वाले पौधों में लगा देता हूँ। और आप देखिए अच्छी साइज़ की मूली मुझे हार्वेस्ट करने को मिलती है। तो आप भी इस प्रकार अपने फल वाले पौधों के गमलों में मूली, धनिया या ऐसी लीफी vegetables आप डाल सकते हैं। ये डेढ़ से दो महीने में आपको हार्वेस्ट करने को मिल जाती हैं और एक ही प्लांटर में आपकी दो दो चीज़ें तैयार हो जाती हैं। तो इस प्रकार आप भी स्पेस मैनेज कर सकते हैं, कम स्पेस में ढेर सारी सब्जियां उगा सकते हैं। तो दोस्तों गर्मी का टाइम आ गया है, January बीतने वाली है। अब गर्मी की सब्जियों की सीड सोइंग स्टार्ट हो गई है। कौन सी सब्जी हम लगा सकते हैं इस समय January में, उसकी डिटेल वीडियो मैंने अभी चैनल पे अपलोड किया हुआ है, आप उसको भी देख सकते हैं।
तो अगर आप gardening स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस प्रकार के कुछ ग्रो बैग्स लेके और कुछ tools जो मैंने आपको दिखाए हैं, उनकी मदद से आप भी कम स्पेस में, कम बजट में gardening कर सकते हैं। और मैंने आपको जो भी ग्रो बैग्स हैं उन्हें भरने का तरीका बता दिया है, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा कंपोस्टिंग की आवश्यकता नहीं है। नॉर्मल गार्डन सॉइल लीजिए, आप हाफ जो भी आप पॉट लेते हैं, जो भी ग्रो बैग लेते हैं, उसके आधे तक, आधी साइज़ का आप अपने किचन वेस्ट से उसको भरिए, गार्डन से जो पत्तियां निकलती हैं उससे भरिए, उसके ऊपर आप नॉर्मल गार्डन सॉइल डालिए, थोड़ी बहुत वर्मी compost या काउ डंग compost मिला के, और फिर उसमें आप अपनी जो भी पौधे लगाने हैं उन्हें लगा दीजिए। तो दोस्तों, अगर जानकारी पसंद आई हो तो जितना हो सके उतना वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।